नमस्कार दोस्तों, इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल 2021 में 25 अप्रैल को डबल हेडर के पहले मैच में चेन्नई सुपर किंग ने रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर को उनहत्तर रन से हरा दिया। चेन्नई की आईपीएल 2021 में लगातार चौथी जीत थी। इस जीत के साथ ही महेंद्र सिंह धोनी की अगुवाई वाली चेन्नई सुपर किंग 2021 की पॉइंट टेबल में टॉप पर पहुँच गई है। चेन्नई की इस जीत में रविंद्र जडेजा ने हरफन मौला प्रदर्शन किया। उन्होंने बल्लेबाजी करते हुए 28 गेंदों में नाबाद बासठ रन बनाए। उन्होंने 20वें ओवर में सैंतीस रन बटोरे। उन्होंने 25 गेंद में अपना अर्धशतक पूरा किया। बाद में गेंदबाजी करते हुए चार ओवरों में चार ओवर में तेरह रन देकर के तीन विकेट भी झटके। इनमें एक ओवर उनका मेडन भी रहा। इससे पहले चेन्नई सुपर किंग के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी के बारे में कुछ बताएँ। आप लोग अगर रविंद्र जडेजा को एक अच्छा खिलाड़ी मानते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, इससे पहले चेन्नई सुपर किंग के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने टॉस जीता, बल्लेबाजी करने का फैसला लिया। चेन्नई ने 20 ओवरों में चार विकेट पर एक सौ इक्यानवे रन बनाए। लक्ष्य का पीछा करने उतरी रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर 20 ओवर में 9 विकेट पर 122 रनों पर ही सिमट गई। विराट कोहली समेत आरसीबी के सात बल्लेबाज दहाई का आंकड़ा नहीं छू पाए। देवदत्त पाडिकल आरसीबी के हाईएस्ट स्कोरर रहे। उन्होंने 15 गेंद में 34 रन बनाए। ग्लेन मैक्सवेल की बात करें तो उन्होंने 22 रन, काइल जेमिसन ने 16 और मोहम्मद रियाज ने नाबाद 12 रन बनाए। चेन्नई की ओर से जडेजा के अलावा इमरान ताहिर चार ओवर और 16 रन देकर के दो विकेट लिए। शार्दुल ठाकुर और सैम करन भी एक एक विकेट लेने में सफल रहे। Ravindra Jadeja man of the match चुने गए। इस मैच में दोनों ही टीमों ने दो बदलाव किए थे। चेन्नई और बेंगलोर के बीच आईपीएल में अब तक 21 मैच खेले गए हैं। इनमें से सत्रहवें सत्रह में चेन्नई ने जीत हासिल की है, जबकि नौ मुकाबले में बेंगलोर उसे हराने में सफल रही है। एक मैच बेनतीजा रहा। और दोस्तों, आप लोगों को मैंने बताया ये कल के मैच का आंखों देखा हाल। अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया हो और रविंद्र जडेजा को आप अच्छा खिलाड़ी मानते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों अगले अपडेट के साथ। हमारा अगला वीडियो जल्द ही आएगा। दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।